हेलो दोस्तों, मैंने अपने पिछले वीडियोस में stock market day trading career से रिलेटेड अपने कुछ अनुभव शेयर किए थे, जैसे किस एज में स्टार्ट करना ठीक रहेगा, कैसे स्टार्ट कर सकते हैं और क्या-क्या संभावनाएं हो सकती हैं और पैसा कितना कमा सकते हैं। आज जो शेयर करूंगा वो आप समझना कितना सही है कितना गलत है, क्योंकि इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि हम क्या कह रहे हैं, पर इस बात से जरूर फर्क पड़ता है कि आप क्या समझ रहे हैं। trading मतलब बाई और सेल, stock market trading मतलब स्टॉक की बाइंग और सेलिंग, शेयर्स की बाई और सेलिंग, और वो कोई भी कर सकता है, पर trading से प्रॉफिट बनाना बहुत मुश्किल है। तो आज हम बात करेंगे trading से प्रॉफिट बनाने के लिए trading स्टार्ट करने से पहले क्या प्रिपरेशन होनी चाहिए। trading से प्रॉफिट बनाने के लिए आपको बड़ी समझदारी से trading करनी पड़ती है, मतलब कि बाई सेल करना पड़ता है। अब आप trading कर रहे होते हैं तो आपकी मार्केट के साथ फाइट होती है। आपकी पूंजी या आपकी कैपिटल ही आपकी ताकत होती है। आप मार्केट को अपनी ताकत से नहीं जीत सकते हैं, बट आपकी चालाकी और आपकी समझदारी आपको trading से प्रॉफिट करा सकती है। इसी चालाकी और समझदारी को आजकल strategy कहते हैं। हम किसी strategy की बात बहुत आगे जाकर करेंगे। इस वीडियो में हम समझने की कोशिश करेंगे कि वो क्या समझदारी है, वो क्या चालाकी दिखानी है trading स्टार्ट करने से पहले। हम जो भी बात करेंगे हवा में बिल्कुल नहीं करेंगे। जो भी डिसीजन लेंगे या डिसाइड करेंगे वो किसी डायरी या किसी रजिस्टर में पेन से लिख डालेंगे और इसी इंटेंशन से लिखेंगे कि हमको वही करना है, वही फॉलो करना है जो लिखा हुआ है। यह कुछ उसी तरह की बात है कि जंग जीतने के लिए जो प्लानिंग करनी होती है, जो जंग के मैदान में जाकर नहीं की जाती है, प्लानिंग की जाती है जंग में जाने से पहले। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए क्योंकि सही प्लानिंग करने के लिए दिमाग का, माइंड का शांत होना बहुत लाजमी है। दिमाग पर किसी तरह का प्रेशर नहीं होना चाहिए। फ्रस्ट्रेटेड और पजल्ड माइंडसेट के साथ की गई प्लानिंग का रिजल्ट सही नहीं हो सकता है।
तो क्या प्लानिंग करनी है? प्लानिंग करनी है रिस्क मैनेजमेंट की। आपके trading अकाउंट में जो भी कैपिटल है, जितनी भी कैपिटल है, उसमें से आप पर डे की एक रिस्क कैपिटल डिसाइड करेंगे और उसको अपनी डायरी में लिख डालेंगे, क्योंकि आप अपनी पूरी कैपिटल को दाव पे नहीं लगा सकते। रिस्क कैपिटल परसेंटेज में नहीं, अमाउंट वाइज होनी चाहिए। इस डेली रिस्क कैपिटल का मतलब है कि आपको एक दिन में अपनी रिस्क कैपिटल से ज्यादा का लॉस नहीं करना है। ये रिस्क कैपिटल कितनी होनी चाहिए, कैसे कैलकुलेट करेंगे, ये हम लोग आगे बात करेंगे। जो भी रिस्क कैपिटल आपने डिसाइड की है, आपको उसे पांच, छह या सात, आठ ट्रेड से डिवाइड कर लेंगे। इसका मतलब आपको अपनी रिस्क कैपिटल के मुताबिक आपको पांच, छह, सात या आठ ट्रेड डालने का मौका मिलेगा। कैसे ट्रेड डालना है ये हम लोग आगे बात करेंगे। और यह आपको trading plan का पहला पार्ट है, डेली रिस्क मैनेजमेंट। और सिर्फ इससे काम नहीं चलेगा, आगे और क्या करना है वो आगे समझेंगे। Thank you.